प्रेंट्स आज हम बनाएंगे सवें गील है सवें फ्राइब करने के लिए फ्रेंट्स चीनी 80 ग्राम के लगवग सवें 75 ग्राम और ड्राइब फूट्स आप अपने मन पसंद अनुसार डाल सकते कम ज्यादा जैसा भी इच्छा करें और दो इलाइची तो चलिए फ्रेंट्स सवें बनाना सुरू करते हैं फ्रेंट्स देखें यह एक लीटर दूध है इस पैन में जो बॉइल हो गया है दूसरे पैन में घी डालेंगे सबसे पहले उसमें हम लग ड्राइफ फ्रूट्स प्राई करनेंगे फ्रेंट्स फ्रेंट्स में किस्मी स्वोट के बागे सब चीज़े डाल देंगे प्रेंट्स बहुत ज़्यादा काला नहीं करना है बस हलका पेंगेश करने तक फ्राई करना है फ्रेंट्स ड्राइफ फ्रूट्स फ्राई हो गया मम्मी उसे डारेक्टी दूर में डाल रही है प्रेंट्स उसी घी में बच्चेवे घी में ममी ने सवेई डाल दिया है अभी सवेई को फ्राई करेंगे हलका गोल्डेन आने तक और अच्छी खुश्बू आने तक फ्रेंट्स दूद वाला जो गया से वह ममें बं नहीं की है वह अभी पी चल रहा है और वह दूद थोड़ा सा दिरे-दिरे गाड़ा होते जा रहा है फ्रेंट्स बीच बीच में दूद पर भी धियान रखेंग है है हैं कि असाइड साइड में जो हमारे लगते जा रहा है चाली उसे खरोषते वे फ्रेंट्स दूद को हिलाते रहेंगे पीच बीच में और मोटे तलेये के बरतल जोटर बरतले दूदमें डालने से पहले थोड़ा से ओक पानी पोर कर ले पहले उसमें दूद डाले है तो जलने की संभावना नहीं रहती है इंड समय पर ध्यान रखते रहें तरफ फ्राइब हो चुका है गोल्डेन होने तक फ्रेंड समय को फ्राइब करना है इसमें से एक अच्छी से सौंधी-सौंधी खुश्बू आने लगती है इंड समय को डारेक्ट उठाके दूद वाले बतन में डाले इसमें दूद खोला रहा है पहले मम्मी जो चीनी अड़ी है दूद में अध। मम्मी खरिए दूद मे अधुश्य ने अधूत भ 나타जी तक पकाना है इस समय आप थोड़ा से निकाल करके चीनी वगएरा टेस्ट कर सकते हैं चीनी कम हो तो आड़ कर लीजे और अगर ज्यादा हो तो थोड़ा दूद मिक्स कर लीजेए पकते वे पांच मिनेट हो चुका है दो तीन मिनट और पकाएंगे और फिर यह जैसे दीरे-दीर ठंडा होगा यह खुद भी गाड़ा होता रहता है फ्रेंट्स दो मिनेट हो चुके सवय को पकते वे और यह हैं बन के तयार अब हम गैस आफ कर देंगे फ्रेंट्स अब इसे हम सर्व करके आपको दिखाते हैं अब इसे हम सर्व करके आपको दिखाते हैं अब भी जगाओे बना करके दो फ्रेंट्स यह खाल जगा बना कर दिखाते हैं अब भी गाड़ा हैं रहां भी और